इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग कर करता है और हार्टबन और एसेड रिफलक्स से जुड़े दर्द से राहत देता है आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है जीवन शैली में कुछ साधारन बदलाव GERD के लक्षनों को कम करने में मदद कर सकते है इस बारे में सोचे की कौन से खाद्य पदार्थ नाराज की पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें छोटे अधिक बार भोजन करें यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें सोने के तीन चार घंटे के अंदर कुछ न खाएं इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं रेबे का DSR कैपसूल को खाली पेट लेना है रेबे का DSR कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है डॉमपरिडोन और ट्रॉबिप्रागोल डॉमपरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आतों की गती को बढ़ाने के लिए उपरी पाचन तंत्र पर काम करता है जिससे भूजन पेट के माध्यम से अधिक आसानी से आगे बढ़ता है ट्रेबिप्रागोल एक प्रोटोन पंप अवरोधक यानि की PPI है जो पेट में एसिट की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिट से संबंधित अपच और नाराजगी से राहत दिलाने में मदद करता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद